सबसे पहले मैं पुलवामा के आतन की हमले में सहीद जवानों को आदर पुर्वक सद्धांजली अर्पित करता हूँ उन्होंने देश की सेवा करते हुए अपने प्राण नियुचावर किये है दुख की इस गड़ी में मेरी और हर भारतियों की सम्वेदनाई उनके परिवार के साथ है इस हमले की वज़े से देश में जितना आक्रोश है लोगों का खुन खौल रहा है ये मैं भली भाती समझ पा रहा हूँ इस समय जो देश की अपेच्छाएं हैं कुछ कर गुजरने की भावना हैं वो भी स्वाभाविक है हमारे सुरक्षाबलों को पूर्ण स्वतंत्रताग दे दी गई है हमें अपने सैनिकों के शावरिय पर उनकी बहदूरी पर पूरा भरोसा है मुझे पूरा भरोसा है कि देज भक्ती के रंग में रंगे लोग सही जानकारियां भी हमारी एजन्सियों तक पहुचाएंगे ताकि आतं को कुछलने में हमारी लड़ाई और तेज हो सके मैं आतं की संगठुनों को और उनके सरपरस्तों को कहना चाहता हूं कि वे बहुत बड़ी गल्ती कर चुके हैं बहुत बड़ी कीमत उनको चुकानी पड़ेगी मैं देश को भरोसा देता हूं कि हमले के पीशे जो ताकते हैं इस हमले के पी जो भी गुनेगार है उन्हें उनके किये की सजा अवश्य मिलेगी जो हमारी आलोचना कर रहे हैं उनकी भावनाओं का भी मैं आदर करता हूं उनकी भावनाओं को मैं भी समझ पाता हूं और आलोचना करने का उनका पुरा अधिकार भी है लेकिन मेरा सभी साथियों से अनरोध है कि ये वक्त बहुती संवेदंसिल और भावपल है पक्षमें या भी पक्षमें हम सब राजनीतिक छींटा कसी से दूर रहें इस हमले का देश एक जुठ होकर के मुकाबला कर रहा है देश एक साथ है देश का एक इस्वर है और यही विश्व में सुनाई देना चाहिए त्योंकि लड़ाई हम जीतने के लिए लड़ रहे हैं पूरे विश्व में अलग थलग पढ़ चुका हमारा पड़ोसी देश अगर यह समझता है कि जिस तरह के कृत्ते वो कर रहा है जिस तरह की साजी से रच रहा है उससे भारत में अस्थिर्ता पैदा करने में सपल हो जाएगा तो वो ख्वाब हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दे वो कभी यह नहीं कर पाएगा और नहां कभी यह होने वाला है इस समय बड़ी आर्थिक बेहाली के दोर से गुजर रहे हमारे पडोसी देश को यह भी लगता है वो ऐसी तबाही मचा कर भारत को बदहाल कर सकता है उसके यह मन्सूबे भी कभी पूरे होने वाले नहीं है वक्त ने सिद्ध कर दिया है कि जिस रास्ते पर वो चले हैं वो तबाही देखते चले हैं और हमने जो रास्ता अकत्यार किया है वो तरक्की करता चला जा रहा है 130 करोड हिंदुस्तानी ऐसी हर साजिश ऐसे हर हमले का मुह तोड़ जवाब देगा कई बड़ो देशों ने बहुती सक्त शब्दों में इस आतं की हमले की निन्दा की है और भारत के साथ खड़े होने की भारत को समर्थन की भावना जताई है मैं उन सभी देशों का आभारी हूँ और सभी से आवान करता हूँ कि आतंगबाद के खिलाब सभी मानोताबादी शक्तियों को एक हो करके लड़ना ही होगा मानोताबादी शक्तियों ने एक हो करके आतंगबाद को परास्त करना ही होगा आतंग से लड़ने के लिए जब सभी देश एक मात एक स्वर एक दिशा से चलेंगे तो आतंग मात कुछ पल से जादा नहीं टिक सकता है साथ क्यों पुलवामा हमले के बाद अभी मनस्तिती और माहोर दुख के साथ आक्रोज से भरा हुआ है ऐसे हमलों का देश डटकन बुकावला करेगा या देश रुकने वाला नहीं है हमारे वीर शहीदों ने अपने प्राण के आहूती दी है और देश के लिए मर मिटने वाला हर शहीद दो सपनों के लिए जिन्दगी लगाता है पहला देश की सुरक्षा दूसरा देश की सम्रद्दी मैं सभी वीर शहीदों को उनकी आत्मा को नमन करते हुए उनके आशिरवान लेते हुए मैं फिर एक बार विश्वाद जताता हूँ कि जिन सब्दो सपनों को लेकर के उन्होंने जीवन को आहूद किया है उन सपनों को पूरा करने के लिए हम जीवन का पल पल खपा देंगे सम्रुद्द्ध के रास्त को भी हम और अधिक गटी दे करके विकास के रास्ते को और अधिक ताकत दे करके हमारे इन बीर शहीदों के आत्मा को नमन करते हुए आगे बढ़ेंगे